दुनिया का कड़वा सच, मौत के तुरंद बात क्या होता है शरीर में? हर इंसान को ये बाते जरूर पता होनी चाहिए. मौत से आस तक कोई नहीं भाग पाया, क्योंकि जीवन का सबसे कड़वा सच मौत है. बड़े से बड़े सादूसंद हो या फिर कोई भी जानवर हर किसी को इसके कड़वे सच से होकर गुजरना पड़ता ही है. लेकिन क्या आपको पता है प्राण और आत्मा के अलग हो जाने के बाद क्या होता है इस बेजान शरीर का? नमबर एक खून का पानी में बदलना क्या आपको पता है व्यक्ति के प्राण चले जाने के बाद उसके शरीर का सारा खून पानी में बदल जाता है. तब ही तो मृत होने पर इनसान के शरीर का वजन तेजी से बढ़ जाता है. नमबर दो शरीर का अकड़ना मौत के कुछ समय बाद शरीर के हर अंग में अकड़न शुरू हो जाती है. इसकी शुरुवत पलकों में एठन और गले की मास पेशियों में अकड़न से होती है. नमबर तीन शरीर का नीला पढ़ना मृत शरीर को अगर बरफ पर ना रखा जाए तो कुछ ही समय पश्चाद शरीर का रंग नीला पढ़ना शुरू हो जाता है. नमबर चार मास पेशियों का कुछ घंटों तक भी जिन्दा रहना सुनने में भले ही आपको अजीब लगे लेकिन मौत के कुछ घंटे बाद तक इनसान की मास पेशियां जिन्दा रहती हैं. इसी वज़े से कभी कभी किसी व्यक्ति के मरने के बाद भी शरीर में थोड़ी आना मरने के थोड़ी देर बाद तक भी इनसान के शरीर से अजीबों करीब आवाजों को आते देखा गया है. ऐसा इसलिए होता है क्योंकि मरने के बाद इनसान के शरीर में अकड़न आ जाती है. और ये आवाजे डगार और फार्ट के तोर पर भी देखी गई हैं. अस्प सबसे आखिर में शरीर की हड़ियां चोड़ती हैं साथ. इनसान के जीते जी जो एंजाइम खाना पचाने में मदद करते हैं, मौत के बाद वही शरीर के अंगों को पचाना शुरू कर देते हैं. सबसे आखिर में हमारे शरीर की हड़ियों का टिकॉंपोजिशन होता है. नंबर 7, चहरी की जुरियों का गायब होना, इनसान जीते जी जिन जुरियों को खतम करने के लिए बड़े से बड़ा जतन करता है, ठीक मनने के बाद उसके शरीर की सारी जुरियां अपने आप खतम हो जाती हैं, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि मृत शरीर पर जुरियां या ज जिन्दा रहना माना जाता है इंसान को मृत खोशित करने के बाद भी दस मिनट तक उसका दिमाग जिन्दा रहता है नमबर नूख शरीर का सिकूड़ना मौत के कुछ घंटे बाद व्यक्ति का शरी धीरे धीरे सिकूड़ कर छोटा हुने लग जाता है नमबर दस शरीर से दुरगंदाना जिस शरीर को महकाने और चमकाने के लिए लोग बड़े से बड़े खुश्बुदार प्रोडेक्ट का इस्तमाल करते हैं वही मरने के बाद इंसान के शरीर से बहुती गंदी दुरगंद आनी शुरू हो जाती है क्योंकि अपने परिवार वाले भी सेहन नहीं कर पाते वीडियो अच्छा लगा हो तो जादा से जादा जरू शेयर करें और हमारे वीडियो को जरू लाइक करें धन्यवाद